ਓਵਰਲੋਡਿੰਗ ਤੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਹੋਇਆ ਸਖਤ, ਕੱਟ ਦਿੱਤੇ 1 ਕਰੋੜ 18 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦੇ ਚਲਾਨ। ਸਕੂਲ ਦੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕੀਤੀ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਅਪੀਲ, ਚਾਲੂ ਰੱਖਣ ਵੈਨ 'ਚ ਲੱਗੇ ਸੀਸੀਟੀਵੀ ਕੈਮਰੇ।
तो इस महीने हमने 1 करोड़ 18 लाख का हमने चलान किए हैं। ये मेन यही हैं जो अपने डाइवर्टेड रूट से आ रही हैं, प्लस जो ओवरलोडेड व्हीकल्स हैं, और इस पे हमारी चेकिंग जारी रहेगी। और we'll request SP Yamunanagar also कि वो अपने कुछ बंदे और डिप्यूट करें और इस चीज़ को सीरियसली लें। देखिए, इसमें हम चेकिंग करते हैं रेगुलरली। हमारी 2 टीम्स हैं और इसमें हम 2 teams morning evening regularly check करती हैं। नाइट चेकिंग चलती है, अर्ली मॉर्निंग चेकिंग चलती है, क्योंकि इस टाइम पे अक्सर इनको लगता है कि कोई होगा नहीं तो ये सड़क से निकल जाते हैं और ओवरलोड चलते हैं। तो इसके लिए हमने कंटिन्यूस हमारी चेकिंग टीम्स चल रही हैं और इस महीने हमने 1 करोड़ 18 लाख का चलान किए हैं। जी।
तो पिछले मुकाबले कितना फालतू रेवेन्यू हो रहा है?
पिछले महीने हमारा 96 लैक्स का था, तो इस बार हमने ज़्यादा टीम्स गठित किए हैं और चेकिंग्स भी थोड़ी हमने ज़्यादा बढ़ाई हैं। जी
मैम, जो ओवरलोड ना चले, सड़कें बची रहें, तो आपकी तरफ से क्या विभाग आम आदमी को एक मैसेज देना चाहेगा?
जी। देखिए, हम सबको रिस्पॉन्सिबली बिहेव करना चाहिए। जो भी ठीक है, हम सब अपना काम कर रहे हैं, डिपार्टमेंट अपना काम कर रहा है, सरकार अपना काम कर रही है, लेकिन सिर्फ हमारे किसी चीज़ को करने से जब तब तक बात नहीं बनेगी जब तक सब लोग मिलके इस चीज़ के खिलाफ आवाज़ नहीं उठाएंगे। मैं आ जाऊं सड़क पे और चेक कर लूं तभी ओवरलोडिंग रुकेगी। एज सिटीज़न जो ट्रक चला रहे हैं, जो कंपनीज़ हैं, जो भी इनमें इन्वॉल्व हैं, जो माइनिंग लीज देते हैं, जो माइनिंग लीज लेते हैं, जो ठेकेदार इन्वॉल्व हैं, वो सब रिस्पॉन्सिबल हैं। ये उन्हीं की सड़कें हैं, ये यमुनानगर उन्हीं का है। खुद अपनी सड़कें तोड़ेंगे, उन्हीं का नुकसान होगा, उन्हीं के व्हीकल्स ख़राब होंगे, वो लाइफ उनकी कम होगी। तो ये एक किसी को फ़ायदा नहीं होगा इससे। शॉर्ट टर्म किसी को फ़ायदा हो सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म सबका नुकसान है। तो हम सब मिलके चलें। कुछ अगर हमें हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं, they are always welcome. उनको लगता है कि अननेसेसरी ओवरलोड चल रहा है या हमारी कोई चेकिंग नहीं हो रही या किसी सड़क पे हम चेक नहीं कर पा रहे हैं या कुछ ऐसी चीज़ उनके सामने आती है स्कूल बसेस को लेके, किसी भी चीज़ को लेके जो कि काबिल एतराज़ है, तो हमें बताएं, हम इमीडिएटली उस पर एक्ट करेंगे।
ਓਵਰਲੋਡਿੰਗ ਤੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਹੋਇਆ ਸਖਤ, ਕੱਟ ਦਿੱਤੇ 1 ਕਰੋੜ 18 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦੇ ਚਲਾਨ। ਸਕੂਲ ਦੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕੀਤੀ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਅਪੀਲ, ਚਾਲੂ ਰੱਖਣ ਵੈਨ 'ਚ ਲੱਗੇ ਸੀਸੀਟੀਵੀ ਕੈਮਰੇ।
तो इस महीने हमने 1 करोड़ 18 लाख का हमने चलान किए हैं। ये मेन यही हैं जो अपने डाइवर्टेड रूट से आ रही हैं, प्लस जो ओवरलोडेड व्हीकल्स हैं, और इस पे हमारी चेकिंग जारी रहेगी। और we'll request SP Yamunanagar also कि वो अपने कुछ बंदे और डिप्यूट करें और इस चीज़ को सीरियसली लें। देखिए, इसमें हम चेकिंग करते हैं रेगुलरली, हमारी 2 टीम्स हैं और इसमें हम 2 teams morning evening regularly check करती हैं। नाइट चेकिंग चलती है, अर्ली मॉर्निंग चेकिंग चलती है, क्योंकि इस टाइम पे अक्सर इनको लगता है कि कोई होगा नहीं तो ये सड़क से निकल जाते हैं और ओवरलोड चलते हैं। तो इसके लिए हमने कंटिन्यूस हमारी चेकिंग टीम्स चल रही हैं और इस महीने हमने 1 करोड़ 18 लाख का चलान किए हैं। जी,
तो पिछले मुकाबले कितना फालतू रेवेन्यू हो रहा है?
पिछले महीने हमारा 96 लैक्स का था, तो इस बार हमने ज़्यादा टीम्स गठित किए हैं और चेकिंग्स भी थोड़ी हमने ज़्यादा बढ़ाई हैं। जी
मैम, जो ओवरलोड ना चले, सड़कें बची रहें, तो आपकी तरफ से क्या विभाग आम आदमी को एक मैसेज देना चाहेगा?
जी देखिए, हम सबको रिस्पॉन्सिबली बिहेव करना चाहिए। जो भी ठीक है, हम सब अपना काम कर रहे हैं, डिपार्टमेंट अपना काम कर रहा है, सरकार अपना काम कर रही है, लेकिन सिर्फ हमारे किसी चीज़ को करने से जब तब तक बात नहीं बनेगी जब तक सब लोग मिलके इस चीज़ के खिलाफ आवाज़ नहीं उठाएंगे। मैं आ जाऊं सड़क पे और चेक कर लूं तभी ओवरलोडिंग रुकेगी। एज सिटीज़न जो ट्रक चला रहे हैं, जो कंपनीज़ हैं, जो भी इनमें इन्वॉल्व हैं, जो माइनिंग लीज देते हैं, जो माइनिंग लीज लेते हैं, जो ठेकेदार इन्वॉल्व हैं, वो सब रिस्पॉन्सिबल हैं। ये उन्हीं की सड़कें हैं, ये यमुनानगर उन्हीं का है। खुद अपनी सड़कें तोड़ेंगे, उन्हीं का नुकसान होगा, उन्हीं के व्हीकल्स ख़राब होंगे, वो लाइफ उनकी कम होगी। तो ये एक किसी को फ़ायदा नहीं होगा इससे। शॉर्ट टर्म किसी को फ़ायदा हो सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म सबका नुकसान है। तो हम सब मिलके चलें। कुछ अगर हमें हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं, they are always welcome. उनको लगता है कि अननेसेसरी ओवरलोड चल रहा है या हमारी कोई चेकिंग नहीं हो रही या किसी सड़क पे हम चेक नहीं कर पा रहे हैं या कुछ ऐसी चीज़ उनके सामने आती है स्कूल बसेस को लेके, किसी भी चीज़ को लेके जो कि काबिल एतराज़ है, तो हमें बताएं, हम इमीडिएटली उस पर एक्ट करेंगे।